नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो रोज़ की तरह आज फिर से बहुत सारे यूज़फुल kitchen tips लेकर हाजिर हैं। तो वीडियो आज का ज़रा सा भी यूज़फुल लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। आज का वीडियो जो फर्स्ट आइडिया है वो है मेरा यहाँ पे चाकू को लेकर। देखिए हमारे घर में चाकू पिलर होती है तो इस तरीके से क्या होता है कि जब पुराना होने लगता है धीरे धीरे तो इसका धार भी बहुत कम हो जाता है और चाकू में अगर जंक वगैरह लग जाता है तो और भी अच्छा से सब्ज़ी वगैरह नहीं कटता है। तो आज इजली बताने वाले हैं घर पे ही इसकी धार को हम सही करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों हम लोग अगर पजाने जाते हैं मार्केट में तो काफ़ी पैसे खर्चे होते हैं और पुराने चाकू को इस तरीके से घर पे ही हम पजा लें तो कितना अच्छा होगा, हमारा ही बचत होगा। तो यहाँ पे देखिए हम ले लिए हैं, यहाँ चिमनी मिट्टी वाला जो कप होता है वो कप ले लेना है और कोलगेट इस तरीके से चाकू में लगा दीजिए। लगाने के बाद थोड़ा सा पानी डाल देना है और पानी डालने के बाद बढ़िया से चाकू को इस तरीके से कप के पेंदी के तरफ ना इस तरीके से पलट के अच्छे से रगड़ लेना है। देखिए काफ़ी अच्छा धार जो शार्क हो जाता है। ये आजमाया हुआ टिप्स एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि हमारे घर में जो चाकू के धार थोड़ा सा कभी भी हल्का लगता है ना कि ख़त्म हो गया है, जैसे कि पुराना होने से हो जाता है, तो इस तरीके से चाकू के धार को शार्क कर सकते हैं। आइडिया कैसा लगा दोस्तों, यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो ये है दोस्तों बचत वाला टिप्स, आप लोग को भी ज़रूर पसंद आया होगा उम्मीद करती हूँ। तो देखिए इस तरीके से धुल के आप लोग को दिखा रहे हैं, काफ़ी अच्छा चाकू में धार शार्क हो गया है, आप सब्ज़ी वगैरह काट सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है गैस सिलेंडर को लेकर। देखिए जब भी हम लोग फर्श पे गैस सिलेंडर को ऐसे ही रख देते हैं तो जंग का दाग धब्बा निशान पड़ जाता है। देखिए कितना गहरा जंग का निशान पड़ गया है सिलेंडर गैस रखने से। तो जैसा कि दोस्तों अगर जिनके घर टाइल्स वगैरह लगा हुआ होता है तो उनके फर्श पे जब लग जाते हैं जंग के निशान तो काफ़ी ख़राब लगता है, देखने में अच्छा नहीं लगता है। हमारे तो सिर्फ ऐसे ही प्लास्टर वाला है, फिर भी अच्छा नहीं लग रहा है देखने में। तो यहाँ पे देखिए ईजली आज हम इसे छुड़ाने वाले हैं बेकिंग सोडा की मदद से। तो थोड़ा सा यहाँ पे हम जहाँ जहाँ जंग का निशान लगा हुआ है वहाँ वहाँ हम डाल दिए हैं बेकिंग सोडा और इसके बाद हमें डाल देना है हार्पिक। हार्पिक कितना भी गढ़ा जंग लगा हो, जंग का निशान हो, दाग धब्बा, वो सारा एकदम हार्पिक ख़त्म कर देता है। बेकिंग सोडा मिलकर बहुत ही अच्छा क्लीनिंग का काम करता है। अब कोई भी स्क्रबर ले लीजिए, तो यहाँ पे देखिए हम स्टील वाला जो जूना होता है स्क्रबर वो ले लिए हैं और बढ़िया से रगड़ के खींच के साफ़ कर लेना है। तो देखिए आप लोगों को दोस्तों लाइव प्रूफ दिखाते हैं, सामने रिजल्ट दिखाएंगे, पूरा जितना भी जंक लगा है ना सारा छुड़ा के आप लोगों को दिखाएंगे। देख रहे थे कि कितना गढ़ा जंक का निशान पड़ा हुआ था, देखने में अच्छा नहीं लगता है। और जंग का निशान अगर पड़ जा रहा हो हमेशा तो इसे सिलेंडर को या तो लकड़ी पे रखिए या तो आपके घर में फूटी थाली है उसमें रखिए, नहीं तो एक कूट वगैरह जो होता है उस पे रखिए, तो जंग का निशान नहीं पड़ेगा फर्श पे। तो कैसा लगा दोस्तों आइडिया? और यहाँ पे देखिए बात करते करते यहाँ पे हमारा जंक भी छूट गया है। तो चलिए इसे अब हम पोछा लगा लेते हैं और पोंछ के दिखाते हैं। ये देखिए तो सारा जंग का निशान निकल गया है, हल्का हल्का थोड़ा सा रह गया है। तो ये है प्लास्टर वाला फर्श, तो इस पर उतना नहीं निकलेगा। जैसा कि दोस्तों टाइल्स वाला रहता तो पूरा निकल जाता है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों यहाँ पे पीलो को लेकर, यानी कि तकिया को लेकर। देखिए जब भी हम लोग बालों में तेल वगैरह लगाते हैं और ऐसे ही तकिए पे सर को रख के सो जाते हैं, तो जितना भी हमारे बालों में तेल रहता है ना, वो सारा तेल हमारा पीलो में, ये पीलो कवर में लग जाता है, तकिया में लग जाता है। तो दोस्तों जब भी अगर बालों में तेल लगाए हो तो उस दिन क्या करिए कि ले लेना है, घर में पुराना टी शर्ट पड़ा ही रहता है बड़े बड़े के, तो बड़े वाले पुराना टी शर्ट ले लीजिए और इस तरीके से टी शर्ट को पीलो कवर, पीलो में पहना दीजिए, यानी कि तकिया में पहना दीजिए। तो ये देखिए दोस्तों, अब इस पे ना सर रख के सोइएगा तो जितना भी अगर बाल में एक्स्ट्रा तेल लगा हो तो सारा तेल ये टी शर्ट पे लगेगा। पुराना टी शर्ट पे आपका पीलो कवर ख़राब नहीं होगा। जैसा कि तेल का दाग धब्बा निशान पड़ जाता है, लग जाता है, तो वो जल्दीबाजी निकलता नहीं है, ज़्यादा हमें ताम झाम करने पड़ता है उसे धुलने में। तो देखिए दोस्तों आइडिया कैसा लगा, पुराना टी शर्ट भी हमारा यूज़ में आ गया। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है हरी मिर्च को लेकर। देखिए दोस्तों हरी मिर्च को तो हमें सब्जी बनाते हैं, किचन में खाना बनाते हैं तो हरी मिर्च काटने की ज़रूरत तो पड़ती है। सुबह शाम हमें हरी मिर्च काटना पड़ता है और हरी मिर्च अगर काटते हैं तो देखे होंगे कि किन्हीं किन्हीं का जो हाथ जो होता है ना, उनको बहुत ही एकदम से सेंसिटिव होता है, जो हाथों में बहुत ही लहर यानी कि जलन देने लगता है। तो आज आइडिया बताएंगे हरी मिर्च को। और यहाँ पे देखिए जितना भी, जैसे कि हरी मिर्च की अगर हम लोग सब्ज़ी डाल के बना रहे हैं तो हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं, तो इसका जो बीज होता है ना, इससे हमारे बच्चे ना हरी मिर्च के तीखापन से सब्ज़ी नहीं खा पाते हैं और इसका तीखापन होता है हरी मिर्च के बीज में ज़्यादा। तो इस तरीके से हरी मिर्च के बीज को निकाल के सब्ज़ी में डाल के खाइए, बनाइएगा तो आपके छोटे बच्चे भी खा पाएंगे। और अगर हाथों में जलन दे रहा हो तो थोड़ा सा दूध लगा लीजिए दोस्तों, तो जलन तुरंत ही शांत हो जाता है, कच्चा दूध। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे वैसलीन को लेकर। वैसलीन का आज बहुत ही कमाल का आइडिया बताने वाले हैं, वो भी बिजली जब लाइन हमारे घर में बिजली कट जाती है उस टाइम पे। तो यहाँ पे देखिए एक हम मिट्टी का दीपक ले लिए हैं और मिट्टी के दीपक में हमें थोड़ा सा वैसलीन लगा देना है इस तरीके से। वैसलीन लगाने के बाद थोड़ा सा ले लेना है कॉटन का कपड़ा और कॉटन का कपड़ा को इस तरीके से हमें क्या करना है कि मोड़ना है, यानी कि रोल करना है। जैसे कि हम लोग कॉटन का बाती बनाते हैं ना, रुई वाला, उस टाइप का हमें बाती जैसा इसे बना लेना है। थोड़ा सा ये कपड़ा जो हम लिए हैं इसे बना लेना है। अगर पेपर है तो पेपर से भी बहुत ही अच्छा बन जाता है। तो यहाँ पे हम कपड़ा का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि कपड़ा वाला थोड़ा ज़्यादा देर टिकेगा, यानी कि जलेगा। तो दोस्तों जब भी हमारे घर में बिजली कट जाती है तो देखे होंगे कि अगर घर में कैंडल वगैरह ना हो तो उस टाइम पे बिजली कट जाए तो इस तरीके से दीपक ये वैसलीन का दीपक बना के और जला सकते हैं और इसका रोशनी काफ़ी तेज़ जलता है। देख सकते हैं कितना रोशनी तेज़ जल रहा है और ये जल्दीबाजी बुझता भी नहीं है, बहुत ही अच्छा से काफ़ी आधे घंटे एक घंटे तक ये जलता रहेगा। तो ये आजमाया हुआ टिप्स है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इस तरीके से बच्चे को भी जला के दे दीजिएगा तो बच्चे भी बहुत आराम से बिजली लाइन कटा रहेगा फिर भी पढ़ाई कर सकते हैं। देखिए कितना इसका लंप जो है ना बहुत ही तेज़ जल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों बिजली बोर्ड को लेकर। देखिए स्विच बोर्ड को लेकर। देखिए हमारे घर में स्विच बोर्ड जो होता ना है तो वो उसमें देखे होंगे कि बहुत सारे स्विच दिया हुआ रहता है। हमें समझ, हम लोग तो घर के व्यक्ति समझ जाते हैं कि ये हमारा लाइन बॉल बल्ब का है, ये हमारा चार्जर का है, ये हमारा पंखा का है। लेकिन अगर हमारे घर में गेस्ट वगैरह कोई आ जाए तो उन्हें थोड़ा हमें बताना पड़ता है, समझाना पड़ता है कि ये ये नहीं तो पूछते रहते हैं कि ये है बल्ब का, ये है पंखे का। तो इस तरीके से नेल पेंट से अपना काम आसान बना सकते हैं दोस्तों, बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से देखिए जो हमारा बल्ब का है उस पर एल लगा दीजिए और जो हमारा फ़ैन का है उस पर एफ़ लगा दीजिए और जो हमारा चार्जर का है उस पर सी लगा दीजिए। तो हमारे घर में अगर मेहमान भी आएंगे, गेस्ट भी आएंगे ना, वो भी समझ जाएंगे और वो अपने खुद लाइन चलाएंगे, यानी कि बल्ब जला लेंगे, फ़ैन चालू कर देंगे। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों नींबू को लेकर। गर्मी के टाइम में तो नींबू काफ़ी ही महंगे मिलते हैं और जब भी हम लोग मार्केट जाते हैं तो गर्मी के टाइम में ना नींबू काफ़ी सारे उठा के ले आते हैं, महंगे में मिलते हैं फिर भी, क्योंकि गर्मी के टाइम में नींबू पानी पीना होता है और जो चाय वगैरह पीते हैं, जैसे कि लीमेंट चाय हो गया, वो चाय भी पी सकते हैं। तो अगर हम लोग नींबू बहुत सारा उठा के लाते हैं तो क्या होता है कि अगर इसे अच्छे से ना रखें तो नींबू हमारा सूखने लगता है इसका और गलने सड़ने भी लगता है, ख़राब होने लगता है। तो कोई भी दोस्तों यहाँ पे ले लीजिए, बहुत सारा बड़ा थोड़ा सा शीशे का कंटेनर उसमें डाल के रखिएगा पानी में, तो नींबू ख़राब नहीं होगा, बहुत दिन तक चलेगा।
दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों फैमिली में, और न्यू है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हर हर महादेव।